गज़ आगये कोरोना की बरबादी का तमासा देखने, हम भीर लगाएंगे, मुँसे मुँ मिला कर बात करेंगे, थोड़ी देर बक्षोधी करेंगे, फिर ये मेरा भाई मुझे सिकर जिला कर देगा, फिर बक्षोधी करते हैं घर चले जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओग तुम्हारी ये चूतिया बाते तुम्हारी ये मू रखता, एक दिन इस देश के लोगों की मोत का तमासा ऐसे ही देखेगी, कुछ नहीं कहना मुझे तुम्हें, कुछ नहीं। लोकडाउन से तुम्हें कोई फरक पढ़ने वारा नहीं है, भीड में चलने की आजपड़ी है तुमको, चुगली करने की आजपड़ी है तुमको, पहले जंडा उठा के चुनाव की बाते करते थे, पर सट्टा लगाने के लिए आईपल की बाते, और अब इस कोरोना वाइर तो है, चोटी जी बात है, हमको कैसे हो सकता है, रासन भर लेता हो, फिर नहीं मिलेगा, तारू नहीं मिली तो मेरा क्या होगा, सिगरेट खतम हो गई है, बहर जाना है, मोधी साब कोरोना वारेस की चेन तोड़ना चाहते है, भारत बंद तरके लोकडाउन करके कोरोना वार इसके डोक्टर, पुलिस वाले, सफाई करमचारी, आर्मी वाले राद दिन अपना घर छोड़के तुम्हारे लिए काम कर रहें, लेकिन तुम्हें क्या फरक पड़ेगा, ये पिस्टू जैसा वारस, कोविड-19, आने वाले कल में शाद अपने आपको हिंदुस्तान में कह पूरने पाएगा, एक बात भूल रहा है, अगर पूरा हिंदुस्तान एक साथ खड़ा हो जाये तो तुझे एक महीने में भागना पड़ेगा, लोग डाउन और भारत बंद का समर्थन करके अपने घर पे बैठो, फिर देखो एक ऐसे भागता है, लेकिन तुम ये काम करो लोगों नहीं कोरोना जानता है, क्योंकि ये मुर्दो को देश है, वतन के लिए किसी को कोई हम दर्दी नहीं है, यहाँ पर वारस फ्हलाना भूत आसान है, मैं हिंदू, मैं मुसल्मान, मैं सिक, मैं शाहिन भाग, मैं कश्मीरी, एक मास्क तो कोई भी लगा सकता है, लेकि लोग मर रहे हैं, आगे भी मरेंगे, हमें क्या, लेकिन भाई हम तो भार घूमेंगे, है ना, घूमो भाई जिसको भार घूमना है घूमो, मैं तो अपने परिवार साथ अंदर रहूंगा